आ रहे हैं चैत्र नवरात्रि, शुरू हो रहे हैं 9 अप्रैल 2024 और समाप्त होंगे 17 अप्रैल 2024। तो इस बीच में आपको मैं डेली एक दिन पहले उपाय तो बताने वाली हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको मेन इच्छा पूर्ति चुनरी वाला उपाय बताने वाली हूँ। अगर आपके जीवन में कोई भी इच्छा है, चाहे वो आपकी है या किसी और की है, तो इस उपाय को इन दिनों में आप जरूर से कीजिएगा। कुछ कुछ दिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, एनर्जीज बहुत ज़्यादा हाई होते हैं, और ऐसे दिन पे या ऐसे वक्त पे आप कोई भी रेमेडी पूरे विश्वास के साथ करते हैं ना, तो उसका रिजल्ट आपको ज़रूर से मिलता है। तो नमस्कार, मैं हूं indu ahuja. इस चैनल पर नए हैं और इस तरह के वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। तो चलिए हम बढ़ते हैं अब नवरात्रि के उपाय की तरफ। तो सबसे पहले जो आपको यहाँ पे ज़रूरत होगी वो होगी चुनरी की, और यहाँ पे आपको लेनी है लाल चुनरी जो कि गोटे वाली होती है, यानी कि गोल्डन कलर का बॉर्डर या जो गोटा लगा होता है, इस तरीके की आपको चुनरी लेके आनी है। और ये न्यू चुनरी आपको लेके आनी, छोटी सी ही लेके आनी है, बड़ी चुनरी नहीं, मामूली सी छोटी सी आप लेके आ जाइए। आसानी से पूजा की दुकान पर मिल जाएगा। वेल इन एडवांस मैं आपको बता रही हूँ ताकि आप चुनरी लाके रख सके। इनकेस आपके पास चुनरी नहीं है तो आप लाल कपड़ा ले सकते हैं। कोशिश करें वहां पे एक गोल्डन कलर का बॉर्डर लगा दे, नहीं होगा तो कोई बात नहीं, वो लास्ट ऑप्शन है कि लाल कपड़े का, अदरवाइज आप ये चुनरी लीजिएगा, बहुत ही बेस्ट रहेगा। और अब आपको इसमें कुछ चीज़ें आपको बताने जरूरी, ये चीज़ें इकट्ठी करके आपको इसमें बस रख देनी है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लेना है एक जायफल, उसके बाद आपको लेनी है 9 लौंग, फिर लेना है आपको 9 स्टार एनीज जिसको कि कहते हैं फूल चक्री, ठीक है, ये आपको लेनी है। और उसके साथ आप लेंगे कोई भी एक सिक्का, वो 1 रुपए का हो सकता है, 2 रुपए का हो सकता है, 5 रुपए का हो सकता है, कोई भी एक सिक्का और कोई भी एक नोट। नोट भी आप अपने इच्छा अनुसार ले सकते हैं, 10 का, 20 का, 50 का, 100 का, 500 का, जैसी आपकी इच्छा हो वैसा आप नोट ले लेंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको उस लाल चुनरी के बीच में रखते चले जाना है। साथ ही साथ आपको रखने थोड़े से अक्षत, जिसको कि चावल कहते हैं, थोड़े से मामूली से कच्चे चावल आप उसमें डाल दीजिए, मामूली सी चुटकी भर हल्दी, चुटकी भर सिंदूर और थोड़ा सा शक्कर या चीनी जो आपके पास अवेलेबल हो, या छोटा सा मिश्री का दाना, इन तीनों में से कोई भी एक चीज आप उसमें ऐड कर लेंगे। अब आपको इसकी पोटली बना देनी है और लेना है आपको कच्चा सूत, ठीक है, जो इजीली आपको वो भी पूजा की दुकान पे मिल जाएगा। नहीं होगा तो लाल धागा आप ले लीजिए और उससे इसको बांध दीजिए। कितने भी बार आप उसको बांध सकते हैं, अच्छी खासी आप एक पोटली तैयार कर लीजिए। ये जो आप तैयार करेंगे ये नवरात्रि के पहले दिन पे आप इसको रेडी करेंगे। ये पूरे दिन में कभी भी आप कर सकते हैं। वैसे तो माना जाता है कि 12 से पहले अगर आप सुबह कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है, अदरवाइज आप इसको कभी भी तैयार कर सकते हैं, शाम को भी बना सकते हैं। अब बनाने के बाद आप इसको रख देंगे घर के पूजा स्थान पे। पूजा स्थान पे रखने के बाद डेली आपको ये पोटली के आगे दिया जलाना है। जो रेगुलर आप जो पूजा स्थान पे दिया जलाते हैं वो भी ठीक है, वो भी आप जला सकते हैं, लेकिन घी का दिया जलाते हैं तो बहुत अच्छा, घी का नहीं होगा तो जो भी तेल आप इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। फिर आप धूप अगरबत्ती जैसे आप पूजा करते हैं वैसे करेंगे। उसके बाद आपको दुर्गा सप्तशती का पाठ करना है, नहीं तो आप मंत्र बोलेंगे ओम ऐम क्लीम चामुंडा विच्चे, ठीक है। ये मंत्र अगर आप नहीं बोल सकते तो आपको हमारे चैनल पे भी मिल जाएगा, आप केवल इसको चला के रख सकते हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार 1 मिनट, 2 मिनट, 5 मिनट, कितनी भी देर आप इस मंत्र को चला के रख सकते हैं। अच्छा, इनकेस अगर आपके लिए पॉसिबल नहीं है कि इस पोटली को आप अपने घर के पूजा स्थान पे रखें, तो फिर आप इसको अपने कमरे में कहीं पे भी एक स्वच्छ जगह पे इसकी जगह बना दें। कई लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है तो अलमारी में भी आप कर सकते हैं, लेकिन अच्छी स्वच्छ जगह पे वहाँ पे रखिएगा। इन that case आप फिर दिया नहीं जलाइएगा, वहाँ पे आप अगरबत्ती या कोई ऐसी चीज़ जलाइएगा, क्योंकि देखिए वहाँ पे आपको सेफ्टी का भी थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, ये 9 दिन तक कंटिन्यू ऐसी पूजा करनी है। जब 9 दिन हो जाएगा तो 10वें दिन पे, ठीक है, 10वें दिन पे इस पोटली को आपको खोल देना है। अब जो ऊपर से कलावा जो सबसे पहले आप जो अलग करेंगे वो कलावे को आप अपने घर के दरवाजे पे या अगर आपका व्यापार स्थान है तो वहां पे आप इसको हैंडल पे बांध देंगे। इसको 1 साल यूं ही रहने देंगे, 1 साल के बाद आप इसको मिट्टी में दबा सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसको अपने हाथ में भी बांध सकते हैं, सुरक्षा कवच के तौर पे आप इसको अपने हाथ पे भी बांध सकते हैं, लेफ्ट या राइट, वैसे राइट में बांधेंगे तो ज्यादा बेटर है। अब चुनरी के अंदर जो आपने लौंग, स्टार एनिस और जायफल रखा है, इनको साथ में आपको कपूर के साथ जला के घर में पूरे धुआं कर देना है, ठीक है। या एक ही जगह पे भी आप इसको जला सकते हैं, जितना जले ठीक है, बाकी का जो रेसिड्यू बच जाए आप उसको पौधे में डाल देंगे। अब जो सिक्का और नोट है आप उसको अपने वॉलेट में मिक्स कर देंगे, वो खर्च में आप इस्तेमाल कर देंगे, या इसको धर्म स्थान पे आप जाके रख के आ सकते हैं। अब उसके अंदर जो चावल और जो आपने चुटकी हल्दी, सिंदूर और जो शक्कर डाला है, इन सबको लेंगे और किसी भी पेड़ के नीचे या घर के पौधे में आप इसको डाल देंगे। अब बची आपकी चुनरी, इस चुनरी को आपको कहीं पे भी बांध देना है, ठीक है। अगर आपके आसपास कोई मंदिर है तो वहां पे आप जाके कहीं पे भी इसको बांध के आ सकते हैं, या इसको संभाल के रखें। कभी ऐसे स्थान पे जाए जहाँ पे देखिए बहुत जगह पे icchapurti चुनरी बांधी जाती है, तो वहां पे इस चुनरी को आप बांध आए, नहीं तो आप इसको घर में भी कहीं पे बांध के रख सकते हैं।
ये भी नहीं होता तो आप किसी भी पेड़ के यहाँ या पीपल के पेड़ की टहनी पे या जो बरगद का जो पेड़ होता है या कोई भी पेड़ के टहनी पे आप इसको बांध के आ जाइए। आप इसको घर पे बांध सकते हैं, घर के बाहर भी बांध सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि इसको बांध के रखना है, खुला आपको नहीं रखना है, ठीक है। अगर आप किसी धर्म स्थान पे कहीं और जा रहे हैं तो उसको आप छोड़ देंगे, लेकिन मान लो कि अगर आपने इसको घर में ही कहीं पे बांधा है या घर में ही किसी आप प्लांट को भी अगर आप बांध रहे हैं तो फिर एक साल के बाद आप इस चुनरी को निकालेंगे और कहीं पे भी आप इसको बाहर जाके किसी पेड़ की टहनी पे आप जाके इसको बांध के आ जाएंगे। पीरियड्स में है तो आप इस उपाय को नहीं कर सकते, लेकिन आप किसी और से करवा सकते हैं। और इन केस आप ये वीडियो लेट देखते हैं या आप पीरियड्स में और आप इस उपाय को करना चाहते हैं तो नवरात्रि के बीच में आप इस को चुनरी को कभी भी तैयार कर सकते हैं और इस पोटली को रेडी कर सकते हैं। ये सभी परिवार का नाम लेके आप बना के रख सकते हैं। अगर आप अपने मायके वालों के लिए करना चाहते हैं या किसी और के लिए करना चाहते हैं तो आप उनके लिए भी पोटली ये रेडी कर सकते हैं। और जैसे एंड में आपने सब खोल के ये डिवाइड किया उसी तरीके से आप उनके नाम से कर सकते हैं। खुद करेंगे तो वो अच्छा, नहीं करेंगे तो आप भी ये कर सकते हैं। तो बस ये उपाय जो है, है तो बहुत ही छोटा, इसमें थोड़ी सी चीज़ें आपको सामग्री यहाँ पे इकट्ठी करनी है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली उपाय, इसको एक बार करके ज़रूर देखिएगा। और जैसे कि नवरात्र आ रहे हैं तो एक दिन पहले आपको डेली उपाय मिल जाएंगे, तो रोज आप वीडियो ज़रूर से देखिएगा, मिस नहीं कीजिएगा। इसी के साथ साथ आपको मंत्र भी डेली हमारे चैनल पे मिल जाएंगे, तो वो मंत्र भी ज़रूर से आप चला के रखें, इससे घर के वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। हम मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक आप अपना ध्यान रखें। नमस्कार, जय माता दी।